बॉलिवूर्ट इंडिस्ट्री में अगर बात की जाए चाइल्ड आर्टिस्ट के बारे में तो ऐसे कई चाइल्ड आर्टिस्ट हैं जिन्होंने अपनी प्यारी सी मुस्कान और अपनी दमदार एक्टिंग के जरीए आप सभी के दिलों पर राज किया है लेकिन इन में से कुछ ऐसे भी हैं जो दुनिया को अलविदा कह चुके हैं जिहां दोस्तों आज किस खास रिपोर्ट में हम लेकर आये हैं बेहदी प्यारी सी क्यूट सी चाइल्ड आर्टिस्ट जिन्होंने सभी को अपना दीवाना बना दिया था अपनी प्यारी सी मुस्का हो गई थी अपनी प्यारी से स्माइल के जरिये हर किसी के दिल पर राज किया था जानकारी के लिए आपको बता दें कि इस चाइल्ड आर्टिस्ट का नाम था तरुनी सचदेव जिन्होंने घर-घर में पहचान बना ली थी रशना गर्ल के नाम से लेकिन तरुनी सचदेव का जब निधन हुआ था तो पूरा पॉलिवोड इंडस्टी ही तूट किया था जिहां महज 14 साल की उम्र में दुनिया को अलगता कह गई जानकारी के लिए आपको बता दें कि तरुनी सचदेव का जन्म मुंबई में 14 मई को साल 1998 में हुआ था वहीं महज 5 साल की उम्र में ही तरुनी ने कैमरा लाइट्स और एक्शन की दुनिया में कदम रख दिया था और कई एट फिल्मों में काम किया वेल दोस्तों आपको बता दें चाइल्ड आर्टिस्ट के तोर पर तरुनी सबसे महंगी चाइल्ड आर्टिस्ट कही जाती थी जिहां काफी रुपे कमा लेती थी अपनी एट फिल्म के जरिए तो वहीं अपनी क्यूटनेस के लिए काफी पॉपलर हो चुकी थी सबसे पहले हम आपको बता दें कि आखिरकार इस करियर में तरुनी ने कदम कैसे रखा था दरजल मुंबई में ही इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई की थी और मा गीता सचदेव मुंबई के इसकौन की राधा गोपिनात मंदिर की एक भक्त मंदली की सदस्य हुआ करती थी और उस दोरान अपनी मा के साथ मंदिर जाया करती थी वही पर त्योहारों में नाटकों में हिस्सा भी लिया करती थी लेकिन तभी किसी की नजर तरुनी पर पढ़ गई और उनकी प्यारी सी मुस्कान ने हर किसी का दिल जीत लिया उसके बाद तरुनी को काम मिलना शुरू हो गया रशना गल के नाम से मशूर हो गई और इसके बाद कई प्रोडक्ट्स के लिए एड फिल्में भी की जैसे की आईसी आईसी बैंक रिलाइंस मोबाइल एल जी कॉफी बाइट गोल्ड विनर शक्ति मसाला और कॉल गेट इन तमाम एड्स में तरुनी की नजर आई और हर किसी के दिल पर अपनी क्यूटनेस को लेकर च्छा गई इतना ही नहीं तरुनी ने साल 2004 में फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया उन्हें पहली फिल्म मिली थी मल्यालम फिल्म और इस फिल्म के जरिए वो फिल्मों में एंट्री कर चुकी थी वहीं इस नाम था वैलन 老師 जरिए फिल्मों में इन्होंने एंट्री की थी तो वहीं इस फिल्म को डारेक्ट किया था विनायनने को जिहिआंई अपको बता दे लिक का कहना था घ्रुरून को अभताबश्चन के की देखा था एक बिक्यापन में काम करते हुए देखा था और विक्या इस तरीके से फिल्मों में काम किया बलकि शारुक खाण के टीवी शूव पांच वी पास से तेज है में तरुनी एक कंटेस्टिंचे तौर पर पहुंची थी वहीं इसके अलावा तरुनी नजर आई अमिताब बच्चन के साथ फिल्म पामे और उस दोरान वो उनकी स्कूल की दोस्त बनी हुई थी लेकिन दुखत सायोग ये है कि तरुनी दुनिया को अलविदा कहकर जा चुकी है जिहां आठ साल बीच चुके हैं दसल आपको बता दें कि चौदे मई को जन्मी थी तरुनी तो वहीं चौदे मई के दिन ही उनका निधन हुआ था चौदे मई को एक दर्दनाक हाथसे में दुनिया को अलविदा कहकर गई थी नेपाल की अगनी एयर फ्लाइट सी एच टी प्लेन क्रेश में उनका निधन हो गया और उस दौरान उनकी मा भी उनके साथ थी और उसी समय दौनों ने ही दुनिया को अलविदा कह दिया दसल पश्मी नेपाल में एक विमान क्रेश हुआ था विमान में 16 भारतिय थे तो और भी तमाम लोग उसमें शामिल थे वहीं उसी दौरान ये हाथसा हुआ और इस हाथसे में करीब तेरे यात्री और पाइलेट क्रू के दो सदस्यों का निधन हुआ था लेकिन इस दरदनाक हाथसे ने फुरी दुनिया को ही हिला कर रख दिया था लेकिन अगर बात की जाए यहां पर तरूनी के बारे में तो तरूनी 11 माई को नेपाल ट्रिप के लिए निकल रही थी और उससे पहले अपने दोस्तों से गले मिली थी जहां एक और तरूनी हमेशा ही मजा किया करती थी तो वहीं दोस्ती में उन्होंने कहा था कि मैं आप सब लोगों से आखरी बार मिल रही हूँ क्योंकि अगर प्लेन क्रेश हो गया तो और तरूनी के ये शब्द सही हो गए जी हां प्लेन क्रेश हुआ और तरूनी ने दुनिया को अलवधा कह दिया और इस तरीके से हमारे बीच से वो प्यारी सी खूपसरत सी क्यूट सी बच्ची है तो तरूनी से जुड़ी होई वीडियो और तस्वीरे है जो सिर्फ हम सभी के दिलों में जिन्दा रह गई हैं जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि तरुनी ना सिर्फ एक अच्छी चाइल्ड आर्टिस्ट थी ना सिर्फ एक एक्ट्रस वहीं मॉडल के तौर पर भी जानी जाती थी बलकि इस्टूडेंट भी हुआ करती थी तरुनी के जाने के बाद अ हाथसे में निधन हो गया और मैं दुखी हूं कास ये सच नहीं होता वहीं अभी शेक बच्चन ने ट्वेटर पर लिखा था कि नेपाल विमान हाथसे के बारे मैं सुनकर हैरान और बहुत दुखी हूं इस हाथसे में मैंने अपनी सहकलाकार को खो दिया बाकी ननी सी तरु कोनी के जाने का गम हर किसी के दिल में बैट गया हमारे इस खास रिपोर्ट में दर्श को इतना ही तब तक लिए आप देखते रहे ये नेक्स्ट नाई न्यूज